हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल SELETION HELPLINE पर, जहां हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं IMPORTANT QUESTION SERIES। एक ऐसी क्वेश्चन सीरीज़ है जो पिछले questions में आई है और ऐसे questions जो बार-बार रिपीट होते हैं हर exams में। तो इस सीरीज़ का हमने नाम दिया है 2020 सीरीज़, क्योंकि आपको हर वीडियो में 20-20 questions मिलेंगे ऑब्जेक्टिव। तो आइए पहले क्वेश्चन से हम शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, देखिए, राज्यसभा के लिए नामित होने वाली प्रथम अभिनेत्री का क्या नाम था? राज्यसभा के लिए नामित होने वाली प्रथम अभिनेत्री क्या नाम था उनका? नरगिस दत्त था, उनका नाम नरगिस दत्त था। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। संविधान सभा के लिए चुनाव कब निश्चित हुआ था? संविधान सभा के लिए चुनाव कब हुआ था? ऑप्शन बताइए। ऑप्शन नंबर 1, 2, 3 या 4। गैस कीजिए अपने दिमाग में। इसका सही ऑप्शन होगा जुलाई 1946, ऑप्शन नंबर 4। अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान सभा का चुनाव किस आधार पर किया गया था? संविधान सभा का जो चुनाव था वो किस आधार पर किया गया था? क्या ऑप्शन नंबर 1 है या फिर 2 या फिर 3 या 4? सोचिए। तो इसका जो चुनाव हुआ था वो हुआ था वर्गीय मताधिकार, वर्गीय मताधिकार, ऑप्शन नंबर 3 इसका सही ऑप्शन है। संविधान सभा के सदस्यों को किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया गया था? तो यहाँ ध्यान देने वाली बात है, प्रत्यक्ष रूप से जो निर्वाचित सदस्य थे हम उनकी बात कर रहे हैं। टोटल सदस्य अलग थे, प्रत्यक्ष रूप से जिनका चुनाव हुआ था वो कौन थे? वो थे प्रांतों की विधानसभा से निर्वाचित होने वाले सदस्य प्रत्यक्ष रूप से थे, प्रांतों की विधानसभा और कमिश्नरी क्षेत्रों से। अगला सवाल देखिए, 296 सदस्यों की संविधान सभा में कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए थे? निर्वाचित होकर आए थे 296 की। टोटल कितने सदस्य थे संविधान सभा में? 296। उसमें से कांग्रेस के कितने सदस्य निर्वाचित होकर आए थे? कांग्रेस के थे 208 सदस्य। 208 सदस्य। यहाँ ध्यान देने वाली बात है, तो इसमें 73 जो सदस्य थे वो मुस्लिम लीग के थे, 73 सदस्य मुस्लिम लीग के थे और 15 सदस्य जो थे, 15 सदस्य थे अन्य दलों के। 15 सदस्य किसके थे? अन्य दलों के थे। पुनर्गठन के बाद संविधान सभा में 1947 में सदस्यों की संख्या कितनी रह गई थी? 1947 में जब पुनर्गठन के बाद सदस्यों की संख्या कितनी रह गई थी? जब पाकिस्तान अलग हो गए थे तब कितनी सदस्य संख्या रह गई थी बताइए? 324, 308, 229 या 299? गैस कीजिए। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, 229 सदस्य संख्या रह गई थी। भारतीय संविधान सभा में किस देसी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? यहाँ देखने वाली बात है कि ऐसी कौन सी रियासत थी, देसी रियासत, जिसने संविधान सभा में भाग नहीं लिया था प्रतिनिधि के रूप में? इसका नाम था हैदराबाद। ऑप्शन नंबर 2 इसका आंसर है। अगले क्वेश्चन, प्रथम लोकसभा चुनाव में उम्मीदवारों की संख्या कितनी थी? ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत कम लोगों को पता होता है।
तो कौन सी थी? गैस कीजिए अपने दिमाग में। अट्ठारह सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ साठ, चौबीस सौ अट्ठाईस या सत्रह सौ बावन। इसका सही ऑप्शन जो होगा ऑप्शन नंबर एक, अट्ठारह सौ चौहत्तर। लोकसभा अध्यक्ष को कौन चुनता है? अगला क्वेश्चन देखिए, लोकसभा अध्यक्ष को कौन चुनता है? कौन चुनता है लोकसभा अध्यक्ष को? बताइए, संसद, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या लोकसभा सदस्य? तो इसको जो चुनते हैं वो लोकसभा सदस्य होते हैं। संघीय मंत्रिपरिषद से त्यागपत्र देने वाले प्रथम मंत्री कौन थे? अगला सवाल है, संघीय मंत्रिपरिषद से त्यागपत्र देने वाले प्रथम मंत्री कौन थे? बताइए कौन थे? आचार्य जे बी कृपलानी, सरदार पटेल, श्यामा प्रसाद मुखर्जी या डॉक्टर प्रसाद या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कौन थे? तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर तीन, श्यामा प्रसाद मुखर्जी। अगले क्वेश्चन की तरफ देखिए, दीवानी मामलों में, दीवानी मामलों में संसद के सदस्यों को किस दौरान गिरफ्तार नहीं किया जा सकता? संसद के सदस्यों को किस दौरान गिरफ्तार नहीं किया जा सकता? बताइए, संसद सत्र के दौरान या संसद सत्र आरंभ होने से 40 दिन पूर्व तक या संसद सत्र के आरंभ होने के 40 दिन बाद तक या उपरोक्त सभी है? बताइए। तो जो लोग सोच रहे हैं ऑप्शन नंबर पहला वो भी सही है, जो लोग सोच रहे हैं ऑप्शन नंबर दूसरा वो भी सही है, जो लोग सोच रहे हैं ऑप्शन नंबर तीसरा वो भी सही है। इसका मतलब है कि ये सभी सही आंसर है, उपरोक्त सभी आएगा इसमें। उच्चतम न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? देखिए ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। उच्चतम न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश, ध्यान रखिए तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? जो तदर्थ होते हैं उच्चतम न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश से अलग। राष्ट्रपति की अनुमति प्राप्त कर उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश ही करते हैं, या उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से राष्ट्रपति करते हैं, या फिर उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश स्वयं करते हैं, या फिर राष्ट्रपति करते हैं। बताइए कौन करते हैं? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर एक, राष्ट्रपति की अनुमति से उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश ही करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान सभा, संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 545, 545 होती है ना लोकसभा, लोकसभा की अधिकतम संख्या 545 कितनी निर्धारित की गई थी? माफ कीजिए कितनी गलत लिख गया है, 545 निर्धारित की गई थी। संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 545 किस अधिनियम के तहत निर्धारित की गई थी? ये है इसका सही सवाल। यहाँ देखिए कौन सा होगा ऑप्शन नंबर, बयालीसवां संविधान संशोधन, एक छत्तीसवां संविधान संशोधन, इकतीसवां या फिर चवालीसवां। इसका सही ऑप्शन है इकतीसवां।
देखिए बयाल, यहाँ ध्यान देने वाली है, बयालीसवां संविधान संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट संविधान संशोधन है। ये है, इसको मिनी संविधान कहते हैं। मिनी संविधान क्यों कहते हैं? इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट बात बताइए क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट है, इसमें हमारी प्रस्तावना में संशोधन हुआ था। हमारी प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़ गए थे, वो कौन से तीन शब्द थे? हमारी प्रस्तावना में कौन से तीन शब्द थे बताइए? एक तो था समाजवाद, समाजवाद था, ठीक है, समाजवाद था। दूसरा क्या था बताइए? दूसरा क्या था? दूसरा क्या था? धर्मनिरपेक्ष। दूसरा था धर्मनिरपेक्ष, दूसरा था धर्मनिरपेक्ष। धर्मनिरपेक्ष नहीं है वहाँ पर, पंथ निरपेक्ष है। दूसरा क्या शब्द था? पंथ निरपेक्ष। तीसरा शब्द था क्या था? तीसरा शब्द था, तीसरा शब्द संशोधन किया गया था राष्ट्र की एकता में, राष्ट्र की एकता के साथ उसको प्रतिस्थापित किया गया था अखंडता जोड़कर, राष्ट्र की एकता और अखंडता। तीसरा शब्द इसको कह सकते हैं अखंडता था इसमें, ठीक है। देखिए अभी उस क्वेश्चन में एक बात और रह गई है, चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा क्या था इंपॉर्टेंट? उसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट था। उसमें था संपत्ति का जो अधिकार था उसको विधिक अधिकार बना दिया था। संपत्ति का जो अधिकार था उसको क्या बना दिया था? विधिक अधिकार, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। भारतीय संविधान ने किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया है? तो भारतीय संविधान ने किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया है? लोकतांत्रिक गणतंत्र को अपनाया है भारतीय संविधान में। यहाँ संघीय व्यवस्था है, संसदीय व्यवस्था है, यहाँ लोकतंत्र है हमारे यहाँ, तो लोकतांत्रिक गणतंत्र को अपनाया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपातकाल के दौरान निम्न में से किस प्रकार के स्वाधीनता के अधिकार को समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है? ध्यान देने वाले, आपातकाल के दौरान कौन-कौन सी अधिकार हैं हमारे जिनको कभी भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता? बताइए। ऑप्शन नंबर एक, दो, तीन या चार। वृत्ति, उपजीविका या कारोबार की स्वतंत्रता, विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, जीवन और शारीरिक स्वतंत्रता, संपत्ति का अधिकार, कौन सा है इसमें? सही ऑप्शन होगा तीन, ऑप्शन नंबर तीन, जीवन और शारीरिक स्वतंत्रता, ये कभी भी आपातकाल के दौरान समाप्त नहीं किया जा सकते। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए, राष्ट्रपति अपनी क्षमादान शक्ति का प्रयोग करके निम्न में से किस प्रकार के दंडों पर कर सकता है? प्रयोग किस प्रकार के दंडों पर कर सकता है? किसी व्यक्ति को अगर कोई दंड मिला है, सजा मिली है, तो वो किस प्रकार के सजा को क्षमा कर सकता है? देखिए, ऐसे दंड, दंड के ऐसे मामले जो संघीय कार्यपालिका के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हों, संघीय कार्यपालिका के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हों, या फिर मृत्युदंड को, या फिर सैनिक अदालत द्वारा दिया गया जो दंड है उसको क्षमा कर सकता है। क्या है इसका सही ऑप्शन? सही ऑप्शन है इसका चौथा, उपरोक्त सभी। ये सभी इस प्रकार की सभी सजाओं को राष्ट्रपति क्षमा कर सकता है।
अगला क्वेश्चन क्या है? भारतीय स्वाधीनता अधिनियम को किस दिन ब्रिटिश सम्राट की स्वीकृति मिली थी? भारतीय स्वाधीनता अधिनियम को ब्रिटिश सम्राट ने कब स्वीकार किया था? बताइए कब स्वीकृति मिली थी उनको? तो हमारे स्वाधीनता अधिनियम को स्वीकृति मिली थी 21 जुलाई 1946 को। माफ़ कीजिए 21 जुलाई 1946 नहीं 18 जुलाई 1947, सॉरी 18 जुलाई 1947 को मिली थी यहाँ, 18 जुलाई 1947 को। क्या राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय में कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त कर सकता है? बताइए, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय में कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त कर सकता है, हाँ या नहीं, या फिर केवल आपातकाल के दौरान? ये इसमें से आपको कोई भी ऑप्शन नहीं लगता है, बताइए क्या लगता है? तो सही बात है, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय में कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त कर सकता है, ये सही है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा पहली बार कब की गई थी? राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा पहली बार, प्रथम बार कब की गई थी? बताइए कब की गई थी? 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ, पाँच अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ या तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर? बताइए, सोचिए। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर एक, छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को की गई थी। भारत की संसदीय प्रणाली पर किस देश के संविधान का स्पष्ट प्रभाव है? भारत की जो संसदीय प्रणाली है वो किस देश से प्रभावित है, कहाँ से ली गई है संसदीय प्रणाली? अमेरिका, कनाडा, ब्रिटेन, रूस। सोच कर देखिए कहाँ से ली गई होगी। इसका सही ऑप्शन क्या है? इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर तीन, ब्रिटेन से ली गई है। यहाँ एक बात ध्यान दीजिए, संसदीय प्रणाली ब्रिटेन से ली गई है। ब्रिटेन में जैसे राजा होता है, हमारे यहाँ राष्ट्रपति होता है। ये प्रणाली कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से ली गई है। ऐसे ही ब्रिटेन में प्रधानमंत्री होता है, वास्तविक कार्यपालिका शक्ति उसके पास होती है। लेकिन यहाँ एक और ऑप्शन है कनाडा। कनाडा जो है, यहाँ कन्फ्यूजन है, संसदीय और संघीय। संघीय जो व्यवस्था है वो कनाडा से ली गई है। संघीय व्यवस्था यानी कि केंद्र और राज्यों के बीच जो संबंध होते हैं उनकी जो व्यवस्था है वो कनाडा से ली गई है। यहाँ ध्यान देने वाली है, ये भी भूलना मत। यहाँ एक संघीय व्यवस्था, संघीय व्यवस्था कहाँ से ली गई है? कनाडा से। संघीय व्यवस्था कहाँ से ली गई है? कनाडा से ली गई है, जो केंद्र और राज्यों के बीच संबंध बताती है। तो देखिए यहाँ तक हमारे बीस क्वेश्चन हो गए थे। अगली जो वीडियो आएगी आपके लिए वो भी इसी तरह से इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की होगी। मैं उसको बेटर बनाने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक भी कीजिए और अपने दोस्तों को भी बताइए इस तरह से पढ़ाई होती है। Thank you.